हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग सभी को, और एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने DainikStudyPoint यूट्यूब चैनल में। और देखिए आज एक बार फिर एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में ना देखिए इस वीडियो में मॉक टेस्ट रहेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप हरियाणा पुलिस के एग्जाम की तैयारी करते हैं तो इस वीडियो को अवश्य देखना, क्योंकि इसमें ना ऐसे क्वेश्चन है जो बिल्कुल फीमेल कांस्टेबल का पेपर हुआ था उसी के पैटर्न पर आधारित है। तो देखिए वीडियो को लास्ट क्वेश्चन तक देखना और अपनी तैयारी चेक करना। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्र में एशिया का सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज कहाँ पर बनेगा? तो देखिए इसमें ना आपको फाइव सेकंड का टाइम दिया जाता है, आप अपना आंसर सोच लेना, उसके बाद सही आंसर बता दिया जाएगा। तो देखिए ग्रामीण क्षेत्र में एशिया का सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज तो ये बनेगा अग्रोहा में, इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए अग्रोहा देखा जाए कहाँ पर है तो ये है हिसार डिस्ट्रिक्ट में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे है, महिला हेल्पलाइन नंबर एक सौ इक्यासी का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तो देखिए महिला हेल्पलाइन नंबर है एक सौ इक्यासी, इसका शुभारंभ किया गया है, ये किया गया है श्रीमती कमलेश ढांडा के द्वारा, इसमें ऑप्शन डी सही है। और देखिए इनके पास महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भी है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये कलायत से मंत्री हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा वक्फ बोर्ड की स्थापना कब की गई? तो देखिए हरियाणा वक्फ बोर्ड है, इसकी स्थापना कब की गई, तो ये की जाती है दो हज़ार तीन में, इसमें ऑप्शन डी सही है। और देखिए अगर ये देखा जाए ना इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो ये है अंबाला में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में कितने पुलिस शौर्य पदक विजेता है? तो देखिए ऐसे कितने पुलिस हैं जो कि शौर्य पदक विजेता हैं, तो ये आएगा छप्पन, इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा पुलिस का मुखिया कौन होता है? तो देखिए हरियाणा पुलिस है और इसका मुखिया कौन होता है, डीएसपी होता है, मुख्यमंत्री, गृह मंत्री या फिर डीसी। तो देखिए पुलिस का जो मुखिया होता है ये होता है गृह मंत्री, इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए वर्तमान में गृह मंत्री देखा जाए ना कौन है, तो ये है श्री अनिल विज, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से रेलवे पुलिस का मुख्यालय कहाँ पर है? तो देखिए रेलवे पुलिस है और इसका मुख्यालय है तो ये आएगा पंचकुल नहीं सॉरी अंबाला में, इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए अंबाला कैंट है, वहाँ पर इसका मुख्यालय है और इसकी स्थापना होती है अठारह सौ तैंतालीस में अंबाला छावनी की, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा पुलिस बेतार पुनरावृत्ति एंटीना कहाँ पर है?
तो देखिए हरियाणा पुलिस बेतार पुनरावर्ती एंटीना, तो ये आएगा रेवाड़ी में, इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए रेवाड़ी में भी ना टकड़ी की पहाड़ी है वहाँ पर है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और देखिए बेतार पुलिस एंटीना ये ना तीन है हरियाणा में, और एक हुआ रेवाड़ी में टकड़ी की पहाड़ी पर, दूसरा है ये है तोसाम, तोसाम की पहाड़ी है भिवानी में वहाँ पर। और देखिए तीसरा है ये आएगा सहारन की पहाड़ी है, सहारन की पहाड़ी है जो कि हिमाचल प्रदेश में है, तो वहाँ पर है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में पुलिस जिले कितने हैं? तो देखिए हरियाणा में पुलिस जिले देखा जाए कितने हैं तो ये आएगा 24, इसमें ऑप्शन सी सही है। ठीक है, देखिए 22 जिले हैं हरियाणा में, और ये पुलिस जिले देखा जाए तो 24 है, क्योंकि हांसी और हिसार है, नहीं सॉरी हांसी और मानेसर है, ये पुलिस जिले में आते हैं, तो इन दोनों को मिलाकर 24 है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में कितने प्रकार के महिला थाने हैं? तो देखिए थाने देखा जाए ना कि कितने प्रकार के हैं, तो ये है दो प्रकार के, इसमें ऑप्शन डी सही है। एक तो हुआ महिला थाने और दूसरा है पिंक महिला थाने, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा पुलिस मित्र कक्ष की शुरुआत कब हुई? तो देखिए हरियाणा में पुलिस मित्र कक्ष है और इसकी शुरुआत तो ये होती है 1 नवंबर 2017 से, इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में ट्रैफिक थाने कितने हैं? तो देखिए इसमें देखना है कि ट्रैफिक थाने हैं ये कितने हैं, तो ये आएगा 23, इसमें ऑप्शन सी सही है। ठीक है, देखिए पुलिस थाने हुआ 24 और वैसे हरियाणा में जिले हैं 22 और पुलिस थाने देखा जाए तो 23 आएगा, तो इन सभी को आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में पुलिस रेंज इनमें से किस जिले में नहीं है? तो देखिए बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन मिलेगा आप सभी को एग्जाम में देखने को, देख लेना। देखिए हरियाणा में पुलिस रेंज इनमें से किस जिले में नहीं है, ये नहीं है वाले क्वेश्चन बहुत आते हैं। तो देखिए ऐसा जिला है जहां पर पुलिस रेंज नहीं है तो वह आएगा जींद, इसमें ऑप्शन सी सही है, क्योंकि जींद ऐसा जिला है यहाँ पर पुलिस रेंज नहीं है। और देखिए पुलिस रेंज हरियाणा में कितनी है तो ये है 5 जिलों में, जिसमें करनाल है, अम्बाला है और एक हुआ हिसार, फिर आता है रोहतक, और देखिए उसके बाद साउथ रेंज है, उसमें पुलिस रेंज है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से पंजाब पुलिस रूल कब लागू किया गया? तो देखिए पंजाब पुलिस रूल है ये लागू किया गया है 1934 में, इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, 35वें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेले का कंट्री पार्टनर कौन सा देश बनेगा?
तो देखिए पैंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेले का जो कंट्री पार्टनर है ये देश बनेगा ब्रिटेन। इसमें ऑप्शन डी सही है। ठीक है, देखिए अब यहाँ से ना आपको ये भी ध्यान रखना है कि सूरजकुंड का जो मेला है ये अब की बार पैंतीसवां लगेगा और इसमें कंट्री पार्टनर देश रहेगा ब्रिटेन। ये कहाँ पर लगता है? तो ये लगता है फरीदाबाद में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पुलिस अकादमी दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए राष्ट्रीय पुलिस अकादमी दिवस है ये मनाया जाता है 21 अक्टूबर को। इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए 16 अप्रैल को क्या मनाया जाता है, तो इसका क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक खेलों का शुभारंभ किस देवता के सम्मान में शुरू किया गया? तो देखिए ओलंपिक खेलों का जो शुभारंभ है ये शुरू किया गया है ओलंपस यूनानी देवता, इसके सम्मान में शुरू किया गया है। इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए ये कब शुरू हुआ, तो ये हुआ सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व, तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, देखिए ये क्वेश्चन महिला कांस्टेबल का जो एग्जाम हुआ था उसमें आया हुआ था कि ओलंपिक की शुरुआत कब होती है, तो ये सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व होती है और ये ओलंपस यूनानी देवता है, इनके सम्मान में शुरू किया जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, और देखिए जब ओलंपिक खेल शुरू हुए ना उस टाइम साहित्य, कला, नाटक, संगीत और जिम्नास्टिक केवल यही खेल थे उस टाइम, और अधिक नहीं थे। आगे है, आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब हुई? तो देखिए आधुनिक ओलंपिक खेल है इनकी शुरुआत तो ये होती है अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, देखिए आपको ईस्वी और ईसा पूर्व इन दोनों का ध्यान रखना है। अठारह सौ छियानवे ईस्वी आएगा, इसमें ईसा पूर्व नहीं आएगा, तो इसका आपको ध्यान रखना है। तो इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक खेलों का जनक किसे माना जाता है? तो देखिए आधुनिक खेलों का जो जनक है ये माना जाता है पियरे डी कुबर्तिन को। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए आधुनिक खेलों की शुरुआत तो ये होती है उन्नीस सौ चौदह में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए उन्नीस सौ नहीं सॉरी उन्नीस सौ चौदह में ना ध्वज बनाया जाता है। ओलंपिक खेलों के लिए जो ध्वज तैयार किया जाता है ये उन्नीस सौ चौदह में तैयार किया जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और देखिए उन्नीस सौ चौदह में ही जो फर्स्ट वर्ल्ड वार है वह भी शुरू होता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक के प्रतीक पांच छल्ले किस रंग के झंडे पर हैं? तो देखिए ये मिसप्रिंट हुआ है, यहाँ पर छल्ले आएगा। ओलंपिक के प्रतीक पांच छल्ले हैं, ये किस रंग के झंडे पर हैं? तो देखिए ये आएगा सफेद रंग के झंडे पर। इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक के प्रतीक पांचों छल्ले किसका प्रतिनिधित्व करते हैं?
तो देखिए ओलंपिक के प्रतीक हैं पांच छल्ले और ये किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? तो ये करते हैं पांच महाद्वीपों का। इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए इसमें ना नीला रंग होता है, ये अलग अलग रंग के झंडे होते हैं, ठीक है। तो जिसमें नीला रंग होता है ये होता है यूरोप महाद्वीप का प्रतीक, और इसमें जो पीला रंग होता है, पीले रंग का छल्ला है, ये एशिया का प्रतीक है। और देखिए जो लाल रंग का छल्ला है ना ये अमेरिका का है, लाल अमेरिका के लिए आएगा। और ये काला है ये आएगा अफ्रीका के लिए। और देखिए जो बचता है हरा रंग का छल्ला तो ये आता है ऑस्ट्रेलिया के लिए, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। देखिए एक बार फिर से बोल देती हूँ, नीला यूरोप के लिए, पीला एशिया के लिए, लाल अमेरिका के लिए, काला अफ्रीका के लिए और हरा ऑस्ट्रेलिया के लिए। तो इन सभी को आपको ध्यान रखना है। आगे है, ओलंपिक खेलों का टीवी पर सीधा प्रसारण कब किया गया? तो देखिए ओलंपिक खेलों का टीवी पर सीधा प्रसारण तो ये किया गया 1960 में। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक खेल प्रत्येक कितने वर्ष बाद आयोजित करवाए जाते हैं? तो देखिए ऑप्शन ए है चार वर्ष बाद, बी है छः वर्ष बाद, सी है तीन वर्ष बाद और डी है एक वर्ष बाद। तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो देखिए फ्रेंड्स ये थी आज की हमारी वीडियो। इस वीडियो में आपका स्कोर कितना हुआ ये भी टाइप कर देना। तो देखिए ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकॉन के बटन को दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। Thank you.